तो हाई फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे channel Gtechprohindi में। तो आज हम इस वीडियो में dizo wireless का जो है unboxing करने वाले हैं और इसका प्राइस है ट्वेल्व नाइन्टी नाइन और ट्वेल्व नाइन्टी नाइन के प्राइस में बहुत ही अच्छा अच्छा फीचर्स ये आपको प्रोवाइड कर देता है, जैसे कि इलेवन पॉइंट टू एम एम का बड़ा ड्राइवर आपको प्रोवाइड कर देता है, सत्रह घंटे का प्लेबैक आपको प्रोवाइड कर देता है। इसमें मैग्नेटिक कनेक्ट डिसकनेक्ट भी है जो कि बहुत ही अच्छा फीचर्स है, आगे जाके मैं बताऊंगा। अट्ठासी मिली सेकेंड्स का जो है लो लो लेटेंसी मोड भी है, I P X four water resistance है और दस मिनट चार्ज करने पे आपको जो है एक सौ बीस मिनट का जो है प्लेबैक टाइम मिल जाता है, ठीक है। तो ये, ये जो है मैंने ऑरेंज ब्लैक कलर जो है ऑर्डर किया है जो कि बहुत ही अट्रैक्टिव दिखता है। तो unboxing पे डायरेक्टली जाते हैं। तो इसके बॉक्स पे आप देखेंगे तो एक चीज़ मैं नोटिस किया कि ये सिर्फ एक मतलब क्या प्लास्टिक रैप पे आया है, इसमें ना कोई सील है ना कुछ है, ठीक है, सिर्फ प्लास्टिक रैप है बॉक्स के ऊपर। एक जो है छोटा सा सील होता है ना जिसको आप कट करते हैं उसके बाद डब्बा खुलता है, वैसा कुछ इसमें नहीं है, तो इसका थोड़ा आप ध्यान रखिएगा। dizo के सारे प्रोडक्ट्स ऐसे ही नहीं आते, क्योंकि मैं पहले इसका एक टी डब्ल्यू एस भी गोपोड्स डी था उसको भी अनबॉक्स किया हूँ, उसमें एक छोटा सा जो है सर्कुलर सील आता है, लेकिन इसमें नहीं है। लेकिन ओवरऑल मैं कहना चाहूँगा इसका पैकेजिंग जो है अच्छा है और मतलब प्राइस के हिसाब से तो थोड़ा अच्छा क्वालिटी मिल जाता है, क्योंकि ठीक है, क्योंकि मैं पहले भी बोट रॉकर्स 255 प्रो प्लस का जो है unboxing किया था, उसका पैकेजिंग पूरा सा प्लास्टिक ही प्लास्टिक था और वो उसका पैकेजिंग थोड़ा सा मेरे को लो क्वालिटी लगा था, इसलिए मैं बोला था कि आप नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिए, मैं और एक चीज़ बताऊंगा। तो यही वो वीडियो है, इसलिए मैं बता रहा हूँ, क्योंकि आप dizo का पैकेजिंग देखिए कितना अच्छा है, ठीक है, बहुत ही अच्छा है और इसका प्रिंटिंग भी बहुत ही अच्छा है। ऐसा नहीं हो रहा है कि फेड आउट है प्रिंटिंग, इंटैक्ट पैकेजिंग है, बहुत ही टाइट पैकेजिंग है। तो अभी हम लोग खोल देते हैं और खोलने के बाद आप देखेंगे कि कितना मतलब प्रीमियम आपको एक एक्सपीरियंस देना चाहता है dizo। आप देखेंगे एक स्लाइडर होगा, इसको स्लाइड करने के बाद आप देखेंगे दो डिवीज़न इसमें होंगे। तो पहले बॉक्स में जो बड़ा वाला बॉक्स है उसमें कुछ नहीं होगा, तो दूसरे वाले बॉक्स में, ठीक है, तो मैं, मैं भी सोचा कि पहले वाले बॉक्स में शायद से चार्जर वगैरह होगा, लेकिन गायब कैसे हो गया, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। तो बैक आप जब जाएंगे, बैक पे आप देखेंगे कि इसका जो है नेक बैंड जो है पूरा इंटैक्ट रखा गया है, जो मेरे को मेरे को ओवरऑल इसका पैकेजिंग जो है बहुत ही अच्छा लगा। तो, तो नेक बैंड के पीछे जो छोटा सा बॉक्स है उसमें ही आपको सब कुछ एक्सेसरीज़ वगैरह मिल जाता है। पैकेजिंग बहुत ही अच्छा है और जैसे कि आप देख सकते हैं चार एक्स्ट्रा ईयर टिप्स आपको मिल जाते हैं, तो आप अपने साइज़ के हिसाब से जो है एडजस्ट कर सकते हैं।
और ईयर टिप्स का क्वालिटी मैं बता सकता हूँ, खोल के बता देता हूँ एक बार देख के। ईयर टिप्स का क्वालिटी अच्छा है, रबर का है, अच्छा है, कंफर्टेबल है। मैं इसको यूज़ भी किया था, चार ईयर टिप्स जो है चेंज करके, अलग-अलग चेंज करके यूज़ भी किया था, बहुत ही अच्छा कंफर्टेबल लगा। और इसका आप देख सकते हैं इसमें एक ऑरेंज एक्सेंट दिया गया है जो कि बहुत ही अच्छा दिखता है। और एक dizo wireless का जो है मैनुअल दिया गया है और एक टाइप सी केबल दिया गया है जिसका क्वालिटी मैं बता सकता हूँ कि अच्छा है। और ये प्रीवियसली मैं जब जो है बोट रॉकर्स 255 प्रो प्लस का अनबॉक्स किया था, उससे भी अच्छा क्वालिटी जो है ये यूएसबी है, ठीक है। तो जिन लोगों को नहीं पता है मैं पहले ही बता दूँ, dizo जो है रियलमी का ही सब ब्रांड है। और जैसे कि आप लोग जानते होंगे एक नेक बैंड आता है रियलमी वायरलेस टू नियो करके एक आता है, वो लगभग थर्टीन नाइन्टी नाइन प्राइस में आता है। और ये ये जो dizo wireless का नेक बैंड है टोटली सेम नेक बैंड है, सिर्फ इसमें एक दो कंप्रोमाइजेस किए गए हैं जिसका जिसमें मतलब इसमें जो है क्या है ना, इसमें डबल ए सी कोडेक नहीं है, एस बी सी कोडेक है, लेकिन रियलमी टू नियो में वायरलेस टू नियो करके एक है, उसमें मिल जाता है आपको डबल ए सी कोडेक मिल जाता है और उसका क्वालिटी थोड़ा सा प्लास्टिक क्वालिटी थोड़ा सा अच्छा है। तो और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप dizo wireless ख़रीद रहे हैं तो इसका वही ऑरेंज ब्लैक वाला वेरिएंट लीजिए, यही अच्छा दिखता है। बाकी वो जो ब्लैक और ब्लू वाला वेरिएंट है वो इतने अच्छे नहीं दिखते हैं, ठीक है। तो अगर आपको सौ रुपये का ही फ़र्क पड़ रहा है dizo wireless और रियलमी टू नियो पे, रियलमी वायरलेस टू नियो पे, तो रियलमी वायरलेस टू नियो ही आप ख़रीदें, इसको मत ख़रीदें। और इसका क्वालिटी अच्छा है, मैं इतना ही इसके लिए बता रहा हूँ क्योंकि उसमें एस बी सी मिलता है, उसमें डबल ए सी मिलता है, तो आप उसको ही प्रेफर कीजिए। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, मेरे को थोड़ा सा शॉकिंग लगा, मेरे को मतलब बहुत ही रेयरली मेरे साथ ऐसा हुआ है कि मेरे को कुछ रिटर्न या फिर रिफर्बिश्ड प्रोडक्ट मिला है नए के दाम में। तो आप देख सकते हैं कि जैसे कि मैं प्रीवियसली बोला कि इसमें कुछ सील वगैरह नहीं नहीं मिलता है, तो सेलर ने शायद से क्या किया है ना, मेरे को रिटर्न प्रोडक्ट जो है भेज दिया है। तो मैं बहुत ही दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, कैमरा पे अच्छे से कैप्चर नहीं हो रहा है, लेकिन फिर भी थोड़ा-थोड़ा आपको दिखेगा, आप ध्यान से देखिए। इसके जो, जो टेक्सचर्ड रिंग है इसमें आप देख सकते हैं छोटे-छोटे माइन्यूट माइन्यूट स्क्रैचेस जो है देखने को मिलते हैं। तो मेरे को अच्छा नहीं लगा क्योंकि देखिए एक चीज़ मैं dizo को रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जो है अपने पैकेजिंग पे आप सील दिया कीजिए, ना कि full plastic wrapping. Full plastic wrapping जो है अच्छा लगता है, प्रीमियम लगता है, लेकिन फिर भी आप सील दीजिए, एक सर्कुलर सील दीजिए जिसको काट कट करने के बाद ही हम जो है प्रोडक्ट पे एक्सेस कर पाए। सेलर कुछ है क्या करते हैं ना, जो उनको रिटर्न पे आता है, जैसे कि वो देख रहे हैं कि इसमें सील वगैरह नहीं है, तो फिर से वो जो है प्लास्टिक रैपिंग करके दे देते हैं, ठीक है। तो मेरे साथ भी वही हुआ है, लेकिन प्रोडक्ट अच्छा है, नो डाउट प्रोडक्ट अच्छा है, तो आप डेफिनेटली इसको बाय कर सकते हैं। लेकिन मैं फिर भी प्रीफर करूँगा Realme two wireless two Neo को बाय करने के लिए।
तो और एक चीज़ मैं बता दूं कि आप अगर Realme wireless 2 Neo भी ख़रीद रहे हैं तो उसमें भी सेम पैकेजिंग मिलता है, उसमें भी कोई छोटा सा सील नहीं दिया गया है, सिर्फ जो है पूरा का पूरा प्लास्टिक रैप करके आपको दिया गया है। तो ये थोड़ा ध्यान देना है कंपनी को। तो उसके बाद जो है प्रोडक्ट जो है अच्छा है, इसका फुल रिव्यू आएगा, आप इसको अभी मत बाई कीजिए, मैं जब फुल रिव्यू करूँगा। और आने वाले दिनों में फ्लिपकार्ट का बिग बिलियन डेज़ भी आ रहा है, तो थोड़ा आप वेट कीजिए, तो उसके ऊपर भी एक डिटेल वीडियो बनाऊँगा। और एक जो है क्वालिटी कंट्रोल के बारे में भी एक वीडियो आ रहा है, तो वो बहुत ही जल्दी मेरे चैनल पे आएगा। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा, और अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.